हाय दोस्तों, पिछले वीडियोस के अंदर हम लोगों ने क्या देखा है, वोल्टेज रेगुलेशन के बारे में बात की है, कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात की है और सर्किट के बारे में बात की है। और मैंने आप लोगों से क्या बोला था कि जब हम लोग ये कैरेक्टरिस्टिक पढ़ रहे थे कि तीन कैरेक्टरिस्टिक जो है शुरुआत की वो आगे हमारे यूज में आती हैं, तो इस वीडियो के अंदर हम लोग उन कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे देखेंगे कि उनका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या होता है। अब प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कहां देखा जाता है, वो देखा जाता है वोल्टेज रेगुलेशन निकालने में। अब देखो रीजन क्या है वोल्टेज रेगुलेशन निकालने का। आप लोग कहोगे कि ये चीज तो फॉर्मूले से हो सकती है, भाई ईएमएफ निकाल लो, EF minus VT by VT कर दो तो वोल्टेज रेगुलेशन आ जाएगी। लेकिन प्रैक्टिकली सोचो, अगर आपके पास एक सिंक्रोनस जनरेटर है, उसकी वोल्टेज रेगुलेशन जानना चाहते हो तो क्या प्रैक्टिकल मेथड हो सकता है वोल्टेज रेगुलेशन निकालने का। अब आप में से कुछ लोग कहेंगे कि भाई नो लोड वोल्टेज मेजर कर लो, फुल लोड वोल्टेज मेजर कर लो, दोनों के डिफरेंस से क्या निकाल दो, वोल्टेज रेगुलेशन। लेकिन इसके अंदर एक प्रॉब्लम है कि फुल लोड वोल्टेज जब मेजर करना चाहोगे तो मशीन को फुल लोड पे रन कराना पड़ेगा। अगर मशीन को फुल लोड पे रन कराओगे तो उसके अंदर मशीन की रेटेड पावर कंज्यूम होगी और वो एनर्जी वेस्ट हो रही है सिर्फ वोल्टेज रेगुलेशन निकालने में। अब यानी कि रेटेड पावर के बराबर पावर कंज्यूम कर रहे हो, जबकि वो पावर डिलीवर नहीं कर रहे, वो सिर्फ किस लिए कर रहे हो, ताकि उस मशीन का वोल्टेज रेगुलेशन पता लगा पाए। अब जो भी एनर्जी कंज्यूम होती है उसकी एक कॉस्ट होती है। कॉस्ट क्यों होती है? क्योंकि हम जानते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी की पर यूनिट कॉस्ट हमेशा डिफाइंड है। तो हम उतना एनर्जी और उतना पैसा नहीं खर्चना चाहते हैं when we want to derive the voltage regulation. तो जब प्रैक्टिकल मेथड्स की बात आती है तो कुछ मेथड ऐसा आजमाओ जहां मशीन को फुल लोड पे चलाना भी ना पड़े और उसका वोल्टेज रेगुलेशन भी निकल जाए। तो उस बारे में हमें इस लेक्चर के अंदर बात करनी है किस तरह से एक ऑल्टरनेटर का वोल्टेज रेगुलेशन डेराइव किया जाता है। तो इसमें लिखना, हेडिंग डाल लो, methods to determine voltage regulation. तो इसमें लिखना, in order to determine voltage regulation we need to run the machine at no load and full load and then take the difference of the output voltage in both the cases. ठीक है, next point, but when we run the machine at full load, Energy equal to rated energy is consumed, which involves a high cost, and such cost should not be utilized in testing of the machine. So we need another method which is cheaper to determine voltage regulation. ठीक है, कुछ सस्ते मेथड चाहिए जिसमें बिना मशीन को फुल लोड पे चलाए हम लोग मेजर कर पाए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखना, in such methods the machine should not be run at full load while deriving voltage regulation of the machine. अब इसमें देखो सबसे पहला मेथड होता है जिसको कहते हैं सिंक्रोनस इंपिडेंस मेथड या दूसरा नाम ईएमएफ मेथड। अब देखो ये जो मेथड है ये एक्यूरेट नहीं होता, यानी कि अगर एक प्रैक्टिकल मशीन को नो लोड और फुल लोड पे चला करके वोल्टेज रेगुलेशन निकाला जाए और इस मेथड से निकाला जाए, बराबर नहीं आते। हमें कौन सा रेगुलेशन चाहिए, एक चीज सोचो, मैं मशीन को नो लोड और फुल लोड पे नहीं चलाना चाहता, वरना अगर मैं वैसा करता तो उससे बेहतर मेथड नहीं हो सकता। मेरी बात समझने की कोशिश करो, मशीन को नो लोड और फुल लोड पे चला के जो रेगुलेशन आता उससे बेटर मेथड हो ही नहीं सकता कभी, लेकिन वो मैं करना नहीं चाहता क्योंकि उसके अंदर कॉस्टिंग ज्यादा आती है। तो हम लोग कुछ और मेथड देख रहे हैं, ऐसा कह लो अगर देसी लैंग्वेज में बात करें तो हमें कुछ ऐसा जुगाड़ करना है जहां हम मशीन को फुल लोड और नो लोड पे ना चलाते हुए भी वोल्टेज रेगुलेशन निकाल दें। उसके लिए हम अलग-अलग मेथड्स पढ़ने वाले हैं और इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपसे इस मेथड के बारे में डिस्कस करने वाला हूं जो सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। GATE, ESE, एसएससी, हर एग्जाम के अंदर ये वाला मेथड इंक्लूड किया जाता है। तो इस बारे में मैं बात करने वाला हूं, लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं that this method does not give the result same as the exact method. Exact method क्या है? जहां नो लोड और फुल लोड वोल्टेज एक्चुअली निकाली जाए। फिर भी इस मेथड का यूज करते हैं वो इसलिए क्योंकि ये मेथड हमें एक कॉन्सेप्ट देके जाता है, द कॉन्सेप्ट ऑफ सिंक्रोनस इंपिडेंस और सिंक्रोनस रिएक्टेंस। ठीक है, एक नया कॉन्सेप्ट हमें ये मेथड सिखाता है। तो पहला पॉइंट ये लिखो, this method does not give exact result but it is important because it introduces the concept of synchronous impedance and synchronous reactance.
अब देखो ईएमएफ मेथड क्यों बोलते हैं इसे? ईएमएफ मेथड इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये सभी वोल्टेजेस या ये कह लो सभी पैरामीटर को वोल्टेज की फॉर्म में कंसीडर कर लेता है। कैसे, इस बात को भी समझना जरूरी है। देखो जब हम मशीन का या ऑल्टरनेटर का फेजर डायग्राम बनाते हैं, मशीन से मेरा मतलब यहां ऑल्टरनेटर ही है। जब फेजर डायग्राम बनाते हो तो सबसे पहले क्या करते हो, एफएफ लेते हो, फिर इससे बनने वाला ईएमएफ लेते हो ईएफ, ठीक है, फिर लेते हो आईए, ठीक है ना। अब आईए से जो एमएमएफ बनता है दैट इज एफएआर। अब एफएफ और एफएआर कायदे से जुड़ के क्या बनाना चाहिए, रिजल्टेंट एमएमएफ, यानी कि एफआर, ठीक है। लेकिन हम क्या कह देते हैं, जो एफएआर है इससे 90 डिग्री लैगिंग इसका ईएमएफ मान लेते हैं ईएआर, ठीक है, यही मान लेते हैं ना 90 डिग्री लैगिंग, और ईएमएफ में ईएआर ऐड करके कह देते हैं कि यहां से जो रिजल्टेंट ईएमएफ आएगा दैट विल बी ईआर, और ये किसके परपेंडिकुलर होगा, एफआर के, ऐसा बोल देते हैं। इसके बाद कह देते हैं कि लीकेज वाला जो ईएमएफ है वो ये हो जाता है ईएल, और एक ड्रॉप ले लिया जाता है आईएआरए का, फिर यहां से क्या बन जाता है वीटी। ऐसा मैंने आपको फेजर डायग्राम वेक्टर डायग्राम में बताया था ना कि फेजर और वेक्टर डायग्राम हम बनाते हैं और वहां दोनों फेजर और वेक्टर सेम एक्सिस पे ड्रॉ किए जाते हैं। अब इसके अंदर देखो किया क्या, जो आर्मेचर रिएक्शन एक एमएमएफ या एक फ्लक्स हुआ करता था उसको हमने कन्वर्ट कर दिया ईएमएफ में, इसीलिए ये मेथड कहलाया ईएमएफ मेथड। देखो अपने पास दो ऑप्शन है, या तो आर्मेचर रिएक्शन को एज अ एमएमएफ कंसीडर करो तो एमएमएफ में एफआर बनाओ और एफआर से ईआर बनाओ, या एफएआर से पहले ईएआर बना लो और फिर ईआर बनाओ। तरीके दो हो गए ना, मेरी बात समझ रहे हो कि पहले एफएफ और एफएआर से चाहो तो एफआर बना लो और एफआर से ईआर बना लो, या एफएआर से पहले ही ईएआर बना के फिर ईआर बना लो। तो इस मेथड में हम लोग क्या करते हैं, ये आर्मेचर रिएक्शन का ईएमएफ में कन्वर्ट कर देते हैं यूजिंग एफएआर, ठीक है। और फिर हम क्या कह देते हैं कि ये जो ईएआर है E A R lags I A by 90 degree. इसीलिए ई ए आर को क्या लिख दिया था हमने, याद करो जब सर्किट वाला लेक्चर देखा था, माइनस जे आई ए, और प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को कह दिया था रिएक्टेंस। ये क्या थी? प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट। ये मैंने तब बहुत अच्छे से समझाया था ना। तो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को रिएक्टेंस का नाम दे दिया था, तो हमने क्या बोला था, X A R is a hypothetical reactance, hypothetical reactance representing armature reaction, ठीक है ना। इसीलिए मेथड कहलाया ईएमएफ मेथड। तो लिखना, from the vector diagram we can observe that armature MMF FAR is converted to EAR and then added to EF to obtain resultant EMF ER, which means armature reaction is taken into account in the form of EMF rather than MMF and hence called as EMF method. ठीक है, अगर आर्मेचर रिएक्शन को एमएमएफ की तरह लोगे तो एमएमएफ मेथड जो कि आगे पढ़ेंगे, और ईएमएफ की तरह लोगे तो ईएमएफ मेथड। ठीक है, लेकिन अभी एमएमएफ तक मत जाओ, बस ये ध्यान रखो आर्मेचर रिएक्शन या सभी वोल्टेजेस या ये कह लो सारे ड्रॉप किसकी टर्म में लिए हैं, वोल्टेज। आरए का भी आईएआरए, लीकेज भी ईएल और आर्मेचर रिएक्शन भी ईएआर। नेक्स्ट पॉइंट ये लिखना, in EMF method the difference between EF and VT is described in terms of EMF, that is all the drops are considered as EMF, so it is called EMF method. जबकि आर्मेचर रिएक्शन कोई ईएमएफ नहीं होता, वो हमेशा फ्लक्स होता है। तुमने उस फ्लक्स को भी ईएमएफ बना दिया या एमएमएफ को भी ईएमएफ बना दिया, इसीलिए ये मेथड कहलाया ईएमएफ मेथड। ठीक है, और यही रीजन रहा सबसे बड़ा कि ये मेथड इनएक्यूरेट क्यों हो गया। ठीक है, क्योंकि यहां सबको क्या बना दिया, ईएमएफ। मेरी बात क्लियर हुई? अब देखो इस मेथड में करते क्या हैं कि अगर हम डिटरमाइन कर लें ZS which is RA plus J XS। और आर ए, आर ए निकालने का तरीका मैंने बताया था स्टार और डेल्टा कनेक्टेड वाइंडिंग में, जब हमने वोल्टेज ड्रॉप की बात की थी तो उसमें आर ए किससे निकलता है, वोल्ट मीटर एमीटर मेथड से। यानी अगर आर ए को निकाल लो वोल्ट मीटर एमीटर मेथड से और जेड एस निकाल लें तो एक्सएस भी आ सकता है root over Z S square minus R A square. R A आ गया, एक्सएस आ गया, तो यहां से ईएमएफ आ सकता है। कैसे? VT cos phi plus I A R A whole square plus VT sine phi plus I A XS whole square under root. और फिर वोल्टेज रेगुलेशन भी आ सकती है। फिर तो बात समझ रहे हो ये मेथड क्या करना चाह रहा है? ये मेथड हमसे कह रहा है कि भाई अगर तुम ZS निकाल लो और RA निकाल लो तो वोल्टेज रेगुलेशन निकाला जा सकता है। ये होता है ईएमएफ मेथड। तो हमें समझना ये है इस मेथड के अंदर कि ये ZS कैसे आएगा, RA कैसे आएगा, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। RA निकालने के लिए दो वायर्स के बीच में या दो वाइंडिंग के बीच में एक वोल्ट मीटर और एक एम मीटर लगता है, और स्टार और डेल्टा दोनों में मैंने दिखाया था। फिर मैंने आर्मेचर रिएक्ट सॉरी फिर मैंने आपको स्किन इफेक्ट भी एक्सप्लेन किया था, जिससे मैंने बताया था रेजिस्टेंस की वैल्यू ज्यादा आ जाती है। तो ये सभी चीजें ऑलरेडी देख चुके हैं। तो देखना ये है इस मेथड के अंदर कि ZS कैसे निकलेगा, और ZS निकलता है इसीलिए इसको कहते हैं सिंक्रोनस इंपिडेंस मेथड। रीजन अब क्लियर हुआ ना? ईएमएफ मेथड क्यों बोला? क्योंकि आर्मेचर रिएक्शन का ईएमएफ बनाया गया। सिंक्रोनस इंपिडेंस क्यों? क्योंकि हमें ZS निकालना था। अब इस मेथड के अंदर क्या करते हैं, हम यूज करते हैं ओसीसी और एससीसी का। तो देखो ये कर्व जो है ना जो मैं बना रहा हूं, जब ये नोट डाउन करोगे थोड़ा बड़ा ही बनाना क्योंकि इसमें काफी कर्व बनते हैं। अब देखो ये है वीओसी और ये है आईएफ। तो पहले मैं ओसीसी प्लॉट कर लेता हूं, open circuit voltage versus field current, जिसको हम मैग्नेटाइजेशन कर्व भी कहते हैं। रेसिडुअल को इग्नोर कर रहा हूं भाई, इस तरह से बना दिया। अब इसी सेम एक्सिस पे थोड़ा सीधा बना लेना, ये शुरू वाला पार्ट लीनियर रखना है ना। अब इसी एक्सिस पे मुझे एससीसी भी बनाना है, लेकिन अगर वाई एक्सिस पे वोल्टेज है और एससीसी में वाई एक्सिस पे होता है करंट, तो एक ही वाई एक्सिस पे वोल्टेज और करंट दोनों दिखा पाना इंपॉसिबल है। तो करंट के लिए स्केल ना इधर दे देते हैं।
ये हो गया आई ए। माने अगर ग्राफ में वोल्टेज देखनी है ओसीसी से तो लेफ्ट में देखना और राइट में करंट देख सकते हो। तो एससीसी भी बना दें अगर हम यहां, तो हमें पता है एससीसी कैसा आता है, लीनियर। अब तुम्हें जो भी रीडिंग लेनी है एससीसी से वो राइट से लेना, ओसीसी से जो रीडिंग लेनी है वो लेफ्ट में लेना। अब हम क्या कहते हैं कि ZS कैसे निकाला जाए। देखो अगर इक्विवेलेंट सर्किट जो हम पढ़ चुके हैं वो ड्रॉ कर लिया जाए, हमने जो इक्विवेलेंट सर्किट पढ़ा था वो कुछ ऐसा था, ईएमएफ, ठीक है, इस पे दोबारा नहीं जा रहा हूं, ये ऑलरेडी बता चुका हूं कि सर्किट आता कैसे है। JXS, RA और VT, ये इक्विवेलेंट सर्किट हमने पढ़ा था। अब इसके अंदर देखो, फॉर शॉर्ट सर्किट, अगर शॉर्ट सर्किट कर दो तो ये जो IA है कितना होता है, VT तो जीरो हो जाएगा शॉर्ट सर्किट में, IA हो जाता है EF बाय ZS, ठीक है। तो ZS क्या हो गया, EF, ये शॉर्ट सर्किट करंट कहलाएगा ना, EF by ISC। EF also क्या कहलाता है, ओपन सर्किट वोल्टेज, क्योंकि अगर सर्किट को ओपन रखो तो टर्मिनल पे कौन सी वोल्टेज मिलती है, EF। तो ये हो गया VOC बाय ISC। मेरी बात समझे? ईएमएफ को ओपन सर्किट वोल्टेज भी कहते हैं। तो ओपन सर्किट वोल्टेज और शॉर्ट सर्किट करंट का रेशियो लेने से ऐसे सोचो जैसे थेवेनिन इंपिडेंस निकालते हैं। इस सर्किट की थेवेनिन इंपिडेंस तो ZS ही है, तो ZS निकालने के लिए ओपन सर्किट वोल्टेज और शॉर्ट सर्किट करंट का रेशियो लिया जाएगा। तो एक पॉइंट लिखना, ZS equal to, ZS equal to एक रेशियो बना लो, न्यूमरेटर में लिखो open circuit voltage at a certain field current, फिर डिनोमिनेटर में लिखो short circuit current at the same field current. तो वीओसी और आईएससी तो लेना है, लेकिन सेम आईएफ के लिए लेना है, ये बात का ध्यान रखना है। ऐसा इसलिए कि मान लो ओपन सर्किट वोल्टेज ली 5 एम्पियर आईएफ पे, फील्ड करंट 5 एम्पियर रखते हुए ले ली, अब फील्ड करंट को कर दिया 10 एम्पियर शॉर्ट सर्किट टेस्ट में, फील्ड करंट बढ़ाने से ईएफ बढ़ जाएगा, ईएफ बढ़ाने से आईएससी बढ़ जाएगा, तो रेशो सेम नहीं आ सकता। रेशो निकालने के लिए यह ध्यान में रखना है कि ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक में जो आईएफ था या ईएफ था वही शॉर्ट सर्किट के अंदर भी रहना चाहिए, वो बदले नहीं, अलग अलग आईएफ नहीं लेना, ठीक है, सेम लेना है। तो ये ZS का फॉर्मूला है।
अब हमें क्या समझ आया, हमें क्या लेना है, वीओसी और आईएससी का रेशियो। अब देखो ये वाला रीजन देखना, ये वाला रीजन, ठीक है, ये लाइन सॉरी टेढ़ी ड्रॉ हो गई है, मैं इसको सीधा ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है ना। अब ये वाला रीजन देखो, इसमें ये ओसीसी भी लीनियर जा रहा है, एससीसी भी लीनियर जा रहा है। तो in linear region, linear region माने कौन सा, जहां आईएफ की वैल्यू लो है, VOC is proportional to IF, इसको लिख लो VOC is equal to K1 IF। SCC तो लीनियर होता ही है भाई, तो ISC is K2 IF। अब दोनों के रेशो से अगर ZS निकाला जाए तो आएगा K1 बाय K2। ये कांस्टेंट वैल्यू आ गई। अगर ये कांस्टेंट वैल्यू आ रही है तो इसको ऐसे दिखा देते हैं, इसको कह देते हैं ZS अनसैचुरेटेड। लेकिन अब देखो इसके बाद क्या हुआ, एससीसी तो अभी भी लीनियर गया, ओसीसी नीचे जाने लगा। या ऐसा सोचो, यही लीनियर ग्राफ अगर सीधा चलता, जो कि होती है एयर गैप लाइन, अगर ये एयर गैप लाइन पे जाता तो दोनों का रेशियो फिक्स रहता, लेकिन ये सैचुरेट करने की वजह से वीओसी कम हो गया। वीओसी कम हो जाने से ZS क्या हो जाएगा, कम। तो इसमें लिखना, if the machine does not saturate, if the machine does not saturate, that is OCC remains linear, then the ratio of VOC and ISC at any field current will remain same, will remain same. ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। Next point, due to saturation the value of open circuit voltage is less as compared to the value predicted by linear behavior, due to which the value of ZS calculated is less as compared to ZS unsaturated, as compared to ZS unsaturated. तो वैल्यू कम आने लगती है, तो देखो इस टाइप से आने लगती है, तो इसको हम बोल देते हैं सैचुरेशन।
ठीक है, सैचुरेशन आने से ZS की वैल्यू गिरने लगती है क्योंकि VOC उतनी तेजी से नहीं बढ़ता जितनी तेजी से ISC बढ़ता है। शॉर्ट सर्किट करंट बढ़ता जा रहा है, VOC नहीं बढ़ पा रहा, तो इनका रेशो गिरने लगेगा। अब हम क्या कहते हैं कि एक पर्टिकुलर फील्ड करंट पे दोनों का रेशो लेना है, तो जनरली क्या करते हैं, जनरली देखो जिस फील्ड करंट पे ये ओसीसी दे दे रेटेड वैल्यू, उसी फील्ड करंट पे आईएससी ले लेते हैं। ठीक है, तो अब यहां से हमारे पास ये आ जाती है ZS सैचुरेटेड। ठीक है भाई, तो फील्ड करंट कितना लेते हो, जिसको कहते हैं IF रेटेड। ठीक है, IF रेटेड लेते हैं, यानी जिस फील्ड करंट पे ओसीसी रेटेड वोल्टेज दे दे वो फील्ड करंट लेकर के रेशो लेना पड़ेगा। ठीक है, तो अगला पॉइंट लिखना, while finding ZS we generally consider rated field current for numerical purposes, that is the field current at which OCC gives rated voltage. OCC gives rated voltage. ठीक है भाई, तो ये वाला करंट हो जाता है अपना ISC। अब देखो ये तो हमें समझ आ गया कि VOC और ISC की वैल्यू का रेशो लेना है और एक ही फील्ड करंट पे लेना है। अब मेरी बात को समझना, आगे प्रैक्टिकल बातें अभी थोड़ा देर बात करेंगे। अभी पहले ये समझते हैं कि इस पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। इस पे जो क्वेश्चन आएगा ना तुम्हारा, वो ZS निकालने के लिए आएगा सीधे। तो ये ZS निकलेगा कैसे, पहले मैं इस पे बात कर रहा हूं, फिर मैं आगे चलूंगा। ठीक है, तो अब देखो क्या करना है, हमें किस फील्ड करंट की बात करनी है जिसपे रेटेड वोल्टेज मिल जाए। तो एग्जाम्पल लेता हूं। एग्जाम्पल में देखो जैसे उसने बोल दिया VOC is 11 kV at IF equal to 10 ampere, ISC is actually equal to 1 kilo ampere suppose at IF equal to 12 ampere. अब भाई VOC बाय ISC तो नहीं कर सकते ना, क्यों नहीं कर सकते? या 1 किलो एम्पियर की जगह ना ऐसा करो 300 एम्पियर कर लो। VOC बाय ISC नहीं कर सकते, अलग-अलग फील्ड करंट पे हैं। तो किस फील्ड करंट पे जाएं? यहां हम कहेंगे we must use IF at which VOC is equal to V rated is equal to 11 kV। जहां रेटेड वोल्टेज मिल रही है उसका यूज करें। लेकिन फिर आईएससी कैसे मिलेगा 10 एम्पियर पे? हम क्या कहते हैं, ISC is actually proportional to IF, क्योंकि जो शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक है वो लीनियर होती है। तो अगर मुझे आईएससी की वैल्यू चाहिए 10 एम्पियर फील्ड करंट पे upon ISC at IF equal to 12 is equal to 10 by 12, तो कितना आ जाएगा 300 इंटू दस बाय बारह, तीन हजार, तो हजार बटे चार, तो ढाई सौ एम्पियर। अब तुम क्या कहोगे ZS। अब ये ध्यान रखना VOC बाय ISC करते हुए पर फेज वैल्यू लेना, तो अगर स्टार कनेक्टेड है तो पर फेज वैल्यू होगी ग्यारह हजार बटे रूट तीन अपॉन ढाई सौ। मैंने क्या माना है, स्टार कनेक्टेड। ये बात क्लियर हुई, ठीक है। तो स्टार कनेक्टेड के लिए इस तरीके से निकालोगे तो जनरली कौन सा फील्ड करंट लेके चलते हैं, at which we get the rated value of VOC। मेरी बात क्लियर हुई, ठीक है। आगे चले, ये एग्जाम्पल सब लोगों को क्लियर होना चाहिए, जब अलग-अलग फील्ड करंट पे दिया हो तब क्या करना है। तो देखो अभी हम इसी चीज पे डिस्कस कर रहे हैं कि ZS आता कैसे है। तो ZS का एक मेथड क्लियर हुआ, V rate, VOC by ISC। अब देखो जो रेटेड करंट होता है ना वो हमेशा शॉर्ट सर्किट करंट से कम ही होता है। शॉर्ट सर्किट करंट तो एक तरह से फॉल्ट करंट होता है, तो ये आई रेटेड होता है, ठीक है। ये मान लो I F one है, ये I F two है। अब देखो मैं यहां दो ट्रायंगल ले रहा हूं, ओ ए बी और ओ सी डी। तो हम ये कहते हैं triangle O A B and triangle O C D are similar. ये दोनों ही ट्रायंगल हमारे सिमिलर हैं। क्यों सिमिलर हैं? क्योंकि ये एंगल थीटा सेम है। एंगल जब दो ट्रायंगल का सेम हो जाता है they are said to be similar. अगर ये सिमिलर हैं तो इनका टैन थीटा भी सेम होना चाहिए, यानी A B over O B is equal to CD over OD. अब AB कितना है वाई एक्सिस पे देखो I rated, OB है IF2, CD कितना है ISC, OD कितना है IF1। तो अगर यहां IF1 by IF2 निकाला जाए that is equal to ISC by I rated, और इसको कहते हैं short circuit ratio. IF1 कौन सा फील्ड करंट है जिसपे ओपन सर्किट पे रेटेड वोल्टेज मिलती है, IF2 जिसमें शॉर्ट सर्किट पे रेटेड करंट मिलता है। तो अगला टर्म लिखो short circuit ratio, short circuit ratio SCR, short circuit ratio SCR। तो इसमें लिखना it is the ratio of field current required to produce rated voltage on open circuit to the field current required to produce rated current on short circuit। ठीक है, ओपन सर्किट पे रेटेड करंट, रेटेड वोल्टेज देने वाला field current upon short circuit पे रेटेड करंट देने वाला फील्ड करंट, तो इसे कहते हैं शॉर्ट सर्किट रेशियो। अब देखो अभी हमने ZS क्या लिखा था, ZS था VOC, ये रेटेड वाली वैल्यू ले रहे थे अपॉन ISC। अब क्या कहेंगे हम लोग कि SCR क्या है, ISC by I rated, sorry ZS जो था ये आएगा। अब SCR अगर निकालना है ISC by I rated से, ठीक है, SCR है ISC by I rated, तो ISC को यहां से लिख दो VOC rated by ZS upon I rated. अब ये V rated upon I rated जो होता है, ये होता है Z base. Per unit system में मैंने समझाया था ना, ये Z base होता है, तो ये हो गया Z base upon ZS, या ये कह दो one by ZS per unit. तो ये भी रिलेशन होता है शॉर्ट सर्किट रेशो का, one by ZS in PU. ये बात क्लियर हुई? तो पहले यहां तक नोट डाउन करो, फिर ये देखो कि यहां से हम कितनी चीजें निकालते हैं। अब एक बार मुझे शॉर्ट सर्किट रेशियो समझ में आ गया कि ये वन बाय जेड एस होता है, तब हम यहां से क्या-क्या डिराइव कर सकते हैं।
तो देखो इसका फायदा समझो, पहले एग्जाम्पल से समझते हैं एक फायदा। मान लो ऐसा कहता है 11 केवी 100 एमवीए 3 फेज ऑल्टरनेटर, ठीक है, कह देता है कि वीओसी है वी रेटेड एट आईएफ बराबर 10 एम्पियर, आईएससी है आई रेटेड एट आईएफ बराबर 15 एम्पियर या सॉरी 5 एम्पियर। अब यहां से शॉर्ट सर्किट रेशियो कितना होगा? तुम कहोगे शॉर्ट सर्किट रेशियो दो फील्ड करंट का रेशियो होता है, एक जो रेटेड वोल्टेज दे और दूसरा जो रेटेड करंट दे, यानी कि ऊपर 10 नीचे 5, तो कितना आएगा? 2 आएगा। अब ये है 1 by Z S per unit, तो यहां से जेड एस पर यूनिट कितना आता है? 0.5। तो जेड एस कैसे निकालोगे? 0.5 इंटू जेड बेस, और 3 फेज में जेड बेस कैसे निकलता है? V square by S base, इस तरह से, ठीक है। तो इस टाइप से शॉर्ट सर्किट रेशियो का भी यूज कर सकते हो whenever you want to determine the synchronous impedance. तो मैंने दो तरीके बताए, एक तो ये कि जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट का डेटा है उसे भी उसी फील्ड करंट पे ले जाओ जहां रेटेड वोल्टेज मिलती है, यानी इस करंट को 10 एम्पियर पे ले जाते। सिंस की short circuit current field current के प्रोपोर्शनल है, तो 5 से 10 जाते हुए फील्ड करंट दुगना हुआ तो शॉर्ट सर्किट करंट कितना हो जाता? दुगना। मेरी बात समझो, ये एससीसी लीनियर है ना, तो अगर तुम कहते भाई मुझे 5 की जगह 10 एम्पियर पे बताओ आईएससी कितना आएगा, लीनियर होने का मतलब है अगर आईएफ को दुगना कर रहे हो तो आईएससी भी कितना आता? 2 टाइम्स आई रेटेड। तो फिर क्या कर लेते, V rated upon 2 times I rated. V rated upon I rated कितना होता? तो देखो फिर कितना होता, मैं यहां लिख भी देता हूं, V rated by 2 times I rated. V rated by I rated होता है Z base by 2, same ही तो चीज आ रही है, 0.5 जेड बेस। तो ऐसे भी जा सकते थे, दोनों तरीके हैं। चाहो तो इसको शॉर्ट सर्किट रेशियो से अप्रोच कर लो और चाहे तो इसको अप्रोच कर सकते हो डायरेक्टली ट्रांसफर करके, ठीक है। लेकिन फील्ड करंट हमेशा कौन सा यूज करोगे क्वेश्चन के अंदर, जिसपे कि रेटेड वोल्टेज हमें गिवन है। आगे चलते हैं। अब देखो synchronous machine के अंदर एक्सेस जो होता है that is much greater than R A, तो शॉर्ट सर्किट रेशियो अप्रोक्सीमेटली होता है one by XS PU. XS के अंदर भी दो एलिमेंट होते हैं, एक्सएआर और एक्सएल, जिसमें एक्सएआर मच ग्रेटर होता है one by XAR PU. अब देखो मैंने पहले भी बताया था कि अगर एयर गैप बढ़ता है तो आर्मेचर का फ्लक्स घटता है, रिलक्टेंस बढ़ने से। आर्मेचर का फ्लक्स घटने से एक्सएआर घटता है तो एससीआर बढ़ता है। ठीक है, इसका मतलब जिन मशीन्स में ज्यादा एयर गैप होता है उनका एससीआर भी ज्यादा होता है। तो इसमें लिखना SCR is inversely proportional to the armature reaction reactance. SCR is inversely proportional to armature reaction कह दो बस। SCR is inversely proportional to armature reaction. So as air gap increases, armature reaction reduces and SCR increases, and SCR increases. ठीक है, next point. So machines having higher air gap, machines having higher air gap have higher value of SCR, higher air gap have higher value of SCR. ठीक है, अब देखो क्या-क्या फायदे होते हैं। एयर गैप बढ़ाने से एससीआर बढ़ता है तो रिएक्टेंस कम होती है, रिएक्टेंस कम होगी तो वोल्टेज ड्रॉप और वोल्टेज रेगुलेशन भी कम होगा। तो इसके नीचे लिखना या ऐसे लिख लो, ऑब्जर्वेशंस, ऑब्जर्वेशंस करके लिख लो। First point, as air gap increases SCR increases, comma reactance reduces, voltage regulation reduces. ठीक है, ये सारी चीजें कम हो जाएँगी। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट लिखना है ऐसे, ये आगे डिराइव करेंगे। P max is inversely proportional to XS, तो एयर गैप अगर बढ़ता है वन बाय एक्सएस किसके प्रोपोर्शनल है, एससीआर के ना, तो एयर गैप बढ़ता है तो एससीआर बढ़ता है, पी मैक्स बढ़ता है तो स्टेबिलिटी भी बढ़ती है।
ठीक है, अगला पॉइंट ऐसे लिख लो, ये P max inversely proportional to XS कैसे आया ये मैं आगे समझाऊँगा, अभी के लिए ये मान लो बस पी मैक्स जो है वन बाय एक्सेस के प्रोपोर्शनल आता है। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ एयर गैप बढ़ाने से स्टेबिलिटी भी बढ़ती है। तो ये वाला पॉइंट लिखना, as air gap increases stability of alternator increases, so in synchronous machine always larger air gap is preferred between stator and rotor for higher stability. जब देखो इंडक्शन मशीन में जाओगे ना, उसका स्ट्रक्चर काफी हद तक सिंक्रोनस जैसा ही होता है, बट वहाँ एयर गैप कम रखते हैं क्योंकि वहाँ ये स्टेबिलिटी वाला फंडा एज इट इज नहीं आता है, अलग तरह से आता है, ऐसा नहीं आता। तो सिंक्रोनस मशीन में जैसा मैंने बताया जनरेटर एक्टिव एलिमेंट होता है, इसका स्टेबल होना बहुत जरूरी है, इसी वजह से स्टेबिलिटी सिंक्रोनस मशीन के लिए बहुत क्रूशियल है। तो सिंक्रोनस मशीन में स्टेबिलिटी बढ़ाने का तरीका कोई भी पूछे, भाई रिएक्टेंस गिरा दो या ये कह दो एयर गैप बढ़ा दो। ये बात क्लियर हुई। नेक्स्ट पॉइंट लिखना, salient pole machines have larger diameter. मैंने बताया था ना सेलिएंट पोल का डायमीटर ज्यादा होता है, एक्सियल लेंथ कम होती है। Have larger diameter, hence larger air gap, larger air gap and hence higher SCR and they are more stable. ठीक है, जिसका एससीआर ज्यादा उसकी स्टेबिलिटी भी ज्यादा। इसीलिए सेलिएंट पोल मशीन जो होती है ना, हमेशा ज्यादा स्टेबल होती है सिलेंड्रिकल रोटर से। तो देखो एससीआर को हमने एयर गैप से जोड़ा, रिएक्टेंस से जोड़ा, स्टेबिलिटी से जोड़ा। तो तुम हमेशा ये जान लो जिस मशीन का एयर गैप ज्यादा होता है उसका वोल्टेज रेगुलेशन बेहतर होता है और उसकी स्टेबिलिटी भी बेहतर होती है। बुरा क्या होता है, मैंने पहले ही बताया था, शॉर्ट सर्किट करंट, कि मान लो अगर कभी फॉल्ट आ गया तो जिसकी रिएक्टेंस कम होगी ना, अगर एससीआर बढ़ने से रिएक्टेंस कम हो रही है तो उसका करंट बहुत ज्यादा आएगा। इसीलिए सिर्फ नुकसान होता है एयर गैप बढ़ाने का शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक में, या ये कह दो शॉर्ट सर्किट फॉल्ट के अंदर। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट ये लिख लेना, the only drawback with larger value of air gap is the increased value of short circuit fault current. ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर हुई? ये एससीआर वाला कॉन्सेप्ट क्लियर है ना? इन सबको मैं समराइज करा दूँगा जो जो चीजें बता रहा हूँ।
क्योंकि ये सब जो है ना न्यूमेरिकल्स में काफी काम देता है। अब एक चीज लिखो, एक क्वेश्चन बना के लिखो, why EMF method is called as pessimistic method. अब देखो दो तरह के लोग होते हैं, एक होते हैं पेसिमिस्टिक, एक होते हैं ऑप्टिमिस्टिक। पेसिमिस्टिक जिन्हें कहते हैं निराशावादी, ठीक है, ऑप्टिमिस्टिक जिन्हें कहते हैं आशावादी। ऑप्टिमिस्टिक माने वो लोग, अब जैसे सपोज आपके माइंड में ये चल रहा है कि यार लास्ट के दो महीने भी पढ़ लूंगा ना तो भी एग्जाम में रैंक निकाल दूंगा, तो आप हो ऑप्टिमिस्टिक, ठीक है। यानी कि आपको जो एफर्ट दिख रहा है कि कितना करने से रैंक आ जाएगी, वो एक्चुअल एफर्ट से काफी कम दिख रहा है, ठीक है, यानी एक्चुअल एफर्ट इससे ज्यादा लगने वाला है। और एक होता है पेसिमिस्टिक, यार मैं तो दो साल बाद ही दूंगा gate exam क्योंकि अभी तो मेरे से नहीं निकल पाएगा, तो वो हुए पेसिमिस्टिक। उन्हें लग रहा है कि जितना करना पड़ेगा वो एक्चुअल से भी काफी ज्यादा है, यानी उसे लग रहा है गेट रैंक दो साल में निकल सकती है, डेढ़ साल में निकल सकती है, तो वो हुआ पेसिमिस्टिक। जो कह रहा है मैं दो महीने में निकाल दूंगा वो हुआ ऑप्टिमिस्टिक। तो पेसिमिस्टिक मेथड ईएमएफ मेथड को इसलिए कहते हैं क्योंकि ये वोल्टेज रेगुलेशन जितनी है उससे ज्यादा बताता है। देखो ये बात मैंने शुरू में ही बोल दी थी, ये एक्यूरेट नहीं है, लेकिन ये हमेशा वोल्टेज रेगुलेशन ज्यादा देता है, ये चीज याद रखना। इसका मतलब जितना बुरा जनरेटर है नहीं, जितनी उसकी वोल्टेज रेगुलेशन नहीं है उतनी ये बताएगा। तो ये पेसिमिस्टिक हुआ कि अरे यार वोल्टेज रेगुलेशन 20% तो आ ही जाएगी, लेकिन हो सकता है एक्चुअल 10 ही हो। तो इसमें लिखना EMF method always gives the value of voltage regulation higher than the actual value and hence it is called as pessimistic method. अब बात है ऐसा हुआ क्यों? देखो जब ईएमएफ मेथड की बात आई तो तुमने किसका यूज किया? ओसीसी का और एससीसी का। अब एससीसी वाला ग्राफ लीनियर था, यानी ये कभी सैचुरेट किया ही नहीं। क्यों सैचुरेट नहीं किया? क्योंकि आर्मेचर रिएक्शन प्योरली डीमैग्नेटाइजिंग होता है। ये मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स में बताया था कि एससीसी लीनियर क्यों आता है, because armature reaction is demagnetising. अब अगर ये सैचुरेट नहीं किया, यानी ZS की कौन सी वैल्यू देता है ये मेथड? अनसैचुरेटेड, ठीक है। जबकि प्रैक्टिकली हम अनसैचुरेटेड रीजन में काम नहीं करते, हम किस में काम करते हैं? सैचुरेटेड। तो अनसैचुरेटेड वैल्यू हमेशा ज्यादा आती है। अगर वैल्यू ZS की ज्यादा आएगी तो वोल्टेज रेगुलेशन भी ज्यादा आएगा। दोबारा समझो, एससीसी के अंदर सैचुरेशन नहीं आता, इसीलिए वो ZS जो बताता है it lies in unsaturated region.
और अनसैचुरेटेड ZS हमेशा सैचुरेटेड से ज्यादा है, तो प्रैक्टिकली किसमें काम करना है, सैचुरेशन में। वैल्यू कौन सी मिल रही है, अनसैचुरेटेड। तो that is why the value of ZS obtained is higher, hence the voltage drop and voltage regulation is also higher. भाई सीधी बात है, इंपिडेंस में अगर इंपिडेंस हाई है तो I into Z उसका वोल्टेज ड्रॉप भी ज्यादा है, इस कारण से वोल्टेज रेगुलेशन भी ज्यादा है। तो इसमें लिखना, since SCC is linear due to pure demagnetizing nature of armature reaction, it does not take into consideration saturation of the machine. Hence, the value of ZS obtained lies in unsaturated region, which is higher than ZS, bracket में saturated लिख लो, which is higher than ZS saturated. So, obtained value of voltage drop and voltage regulation is also higher than actual value. ठीक है, अब बात है इस रिजल्ट को एक्यूरेट कैसे बनाया जाए। उसके लिए तुम्हें शॉर्ट सर्किट करंट ज्यादा लेना पड़ेगा। किस रीजन में लेना पड़ेगा, सैचुरेटेड वाले रीजन में। तो अगर शॉर्ट सर्किट करंट को सैचुरेटेड वाले रीजन में ले लोगे तो ये प्रॉब्लम रिमूव हो जाएगी। तो इसमें लिखना, to minimize this error we must use highest value of short circuit current which will give lowest possible value of ZS and a result close to actual value. भाई जितना SCC में आगे का पॉइंट लोगे उतना ही कम ZS मिलेगा। अभी दिक्कत ये हो रही है कि ZS ज्यादा मिल रहा है, हमें चाहिए क्या, कम। कम करने के लिए ज्यादा फील्ड करंट लेना है या ज्यादा शॉर्ट सर्किट करंट लेना पड़ेगा। अगर ज्यादा करंट से निकालते हो तो ZS की वैल्यू कम आएगी, which will be closer to the exact value. मेरी बात समझ आ गई ना? और इसीलिए पेसिमिस्टिक मेथड का यहाँ पे एप्लीकेशन क्या हो जाता है ना, कि हमें अपर लिमिट मिल जाती है कि भाई वोल्टेज रेगुलेशन 15% से ज्यादा हो ही नहीं सकती। सपोज इस रिजल्ट ने बोला 15% इस मेथड ने, तो हम जानते हैं 15 के ऊपर नहीं हो सकती, इसके नीचे ही हो सकती है। तो ईएमएफ मेथड का फायदा ये है, it gives upper limit on the value of voltage regulation. तो अगर तुम्हें ज्यादा रियलिस्टिक रिजल्ट चाहिए तो high value of short circuit current use करना है, वरना ये मेथड अनसैचुरेटेड रीजन की वैल्यू देता है विच गिव्स हायर वैल्यू, जिससे वोल्टेज रेगुलेशन भी हायर देन एक्चुअल आती है। लेकिन न्यूमेरिकल्स के लिए मैंने क्या बताया, अगर समराइज करें, ठीक है, कंसेप्चुअली ये याद रखना कि पेसिमिस्टिक मेथड है। समरी।
सबसे पहली बात ZS VOC मैं लिख दे रहा हूं पर phase upon ISC per phase at same IF। दूसरी चीज मैंने बताई ISC का IF बदल सकते हो because it is proportional to IF, तो ISC2 by ISC1 equal to IF2 by IF1, ये कर सकते हो। तीसरा मैंने बताया कॉन्सेप्ट SCR का, it is IF for VOC equal to rated, it is IF for ISC equal to rated, ठीक है। और SCR is proportional to air gap and it is also equal to 1 by ZS per unit, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट हमने देखा। और फोर्थ मैंने कॉन्सेप्ट बताया that it is a pessimistic method. मतलब समझ गए ना पेसिमिस्टिक मेथड का, यानी जो वोल्टेज रेगुलेशन बताएगा वो एक्चुअल मशीन की रेगुलेशन से ज्यादा बताएगा। तो ये सारी बातें इस मेथड के अंदर याद रखनी है। इस पे डायरेक्टली क्वेश्चन फ्रेम हो जाता है एग्जाम के अंदर, 1 मार्क का भी और 2 मार्क का भी फ्रेम हो सकता है। तो इस लेक्चर को यहीं वाइंड अप करते हैं। अगले वीडियो के अंदर क्या करूंगा ना, जो बाकी के मेथड्स हैं उस पर डिस्कस करूंगा। तो बाकी के method GATE point of view से रेलिवेंट नहीं है। GATE में अगर ज्यादातर क्वेश्चन पूछते हैं तो इसी मेथड पे पूछा जाता है। तो बाकी के मेथड हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। Thank you.